हेलो दोस्तों, नमस्कार जी। आज हमारा जो 50 प्रश्न हैं ये 30 जनवरी से 5फरबरी2023 तक करंट अफेयर पर आधारित हैं और इन्हीं पे आज हम चर्चा करेंगे। तो पहला प्रश्न हमारा है, पहला महिला अंडर 19 टी ट्वेंटी विश्व कप, पहला महिला अंडर 19 टी ट्वेंटी विश्व कप किसने जीता है? ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड या भारत या पाकिस्तान? तो ये जीता है हमारे भारत ने, अभी हाल ही में हुआ है। और ये पहला अंडर 19 विश्व कप था जिसमें हमारे इंडिया की जो अंडर 19 महिला टीम है उसने जीत दर्ज की है और उसने इंग्लैंड को 7 विकेट से, इंग्लैंड को किसको हराया? 7 विकेट से हराया इंग्लैंड को, इंग्लैंड को 7 विकेट से हराया। और जो उस समय जो टीम की कप्तान थी शेफाली वर्मा, उस दिन उनका जन्मदिन भी था और इस तरह से सारे खिलाड़ियों ने उनके जन्मदिन को एक तोहफा के स्वरूप में उन्हें जीत भेंट की। तो ये हो गया हमारा भारत। अगला हो जाएगा हमारा उत्तर प्रदेश सरकार खाद्य प्रसंस्करण उद्योग की स्थापना के लिए कितने प्रतिशत अनुदान उपलब्ध करा रही है? 30, 35, 40, 45 प्रतिशत। तो इसमें जो अनुदान उपलब्ध करा रही है हमारी उत्तर प्रदेश सरकार वो 35% खाद्य प्रसंस्करण के लिए जो उत्तर प्रदेश सरकार है वो 35% अनुदान उपलब्ध करा रही है। उसके बाद हमारा है हाल ही में, हाल ही में मुगल गार्डन का नाम बदलकर केंद्र सरकार ने क्या रख दिया? मुगल गार्डन को केंद्र सरकार ने उसका नाम बदल करके अमृत उद्यान कर दिया। क्या नाम कर दिया? अमृत उद्यान। जो जहाँ पे राष्ट्रपति भवन बना हुआ, राष्ट्रपति जो रहने का आवास है, वहाँ पे जो गार्डन बना हुआ है उसका नाम अब अमृत उद्यान होगा। पहले क्या था? मुगल गार्डन। केंद्र सरकार ने 17,490 करोड़ के मिशन ग्रीन हाइड्रोजन को मंजूरी दी है, जिसका उद्देश्य 2030 तक कितनी हाइड्रोजन उत्पन्न करना है। 17,490 करोड़ की इन्होंने मंजूरी दी है मिशन ग्रीन हाइड्रोजन के लिए, जिसका उद्देश्य क्या है? 50 लाख टन 2030 तक 50 लाख टन ग्रीन हाइड्रोजन उत्पादन करने का लक्ष्य है। तो विकल्प नंबर 3 सही हो जाएगा। उसके बाद आते हैं हम विश्व का पहला ग्रीन हाइड्रोजन डेमोन्स्ट्रेशन प्लांट। ये जो हमारे एक आईआईटी बीएचयू के प्रोफेसर हैं डॉक्टर प्रीतम सिंह ने ग्रीन हाइड्रोजन का विश्व का पहला ये डेमोन्स्ट्रेशन प्लांट मिर्जापुर में स्थापित किया है। तो ये हमारा हो जाएगा इसका मिर्जापुर। उसके बाद है एवी गैस हंड्रेड एल एल, एवी गैस हंड्रेड एल एल क्या है? एक उच्च ऑक्टेन विमान ईंधन, एक प्रदूषण कम करने वाली गैस, एक टायर को ठंडा रखने वाली गैस, उपरोक्त में से कोई नहीं। ये उच्च ऑक्टेन विमान ईंधन है जिसका उपयोग मानव रहित, मानव रहित जो हमारे, मानव रहित जो विमान होते हैं उनमें किया जाता है। और जो ट्रेनिंग सेंटर होते हैं, जो ट्रेनिंग सेंटर होते हैं वो इसको ट्रेनिंग सेंटर जो होते हैं वो इसको इस्तेमाल करते हैं इस ईंधन को, ए बी गैस हंड्रेड। तो ये क्या हो गया, एक उच्च ऑक्टेन विमान ईंधन होता है। और इसमें क्या है, इसका हाल ही में क्या हुआ है, जो आईओसी ने इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जो है उसने निर्यात शुरू किया है, उसने इसको बनाना शुरू किया है। और पहली खेप जो है वो, पहली खेप इसकी जो है वो 80 बैरल की हमारी पपुआ न्यू गिनी में, 80 बैरल की पहली खेप पपुआ न्यू गिनी में हमारे जो इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जो है हमारी सरकारी कंपनी, उसने पपुआ न्यू गिनी को भेजा है। तो इसका विकल्प हो जाएगा पहला सही। कौन सा विकल्प हो जाएगा? पहला वाला, ये वाला। अगला हमारा वित्त वर्ष 2022-23 में सरकारी कंपनियों को बेचकर कितने रुपए जुटाने का लक्ष्य रखा गया था? जो हमारा वित्त वर्ष चल रहा है वर्तमान में 2022-23, इसमें जो विनिवेश से प्राप्त लक्ष्य था वो पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए था। पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए था कि विनिवेश से हम प्राप्त करेंगे, लेकिन इस लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाई केंद्र सरकार और केवल इकतीस हज़ार करोड़ रुपए ही प्राप्त हो सके हैं। यानी जो लक्ष्य था उससे पचास परसेंट से भी कम पे कहानी रह गई है। उसके बाद है प्रश्न सात, 2023 का पहला ग्रैंड स्लैम ऑस्ट्रेलियन ओपन किसने जीता है? ये जीता है हमारे नोवाक जोकोविच, जो सर्बिया के रहने वाले हैं, और ये इन्होंने नोवाक जोकोविच ने जीता है। और ये इनका कौन सा ग्रैंड स्लैम है? ये इनका जो ग्रैंड स्लैम इन्होंने जो क्या नाम उनका राफेल नडाल जो हैं, उनके जो 20 ग्रैंड स्लैम जीतने का जो, सॉरी 22 ग्रैंड स्लैम जो जीतने का जो वो था रिकॉर्ड, उसकी बराबरी कर ली है। और ये जोकोविच का दसवां ऑस्ट्रेलियन ओपन था। ये तो ये 22 जो थे, 22 ग्रैंड स्लैम जो थे, 22 ग्रैंड स्लैम वो राफेल नडाल का रिकॉर्ड था, उसकी इन्होंने बराबरी कर ली है। अगला है 28 जनवरी 2023 को वायुसेना का मिराज 2000, मिराज 2000 और सुखोई 30 विमान दुर्घटनाग्रस्त हो गए थे। ये हो गए थे हमारे मध्य प्रदेश के मुरैना में। मध्य प्रदेश का जो मुरैना जिला है उसमें इनका हो गया था, दुर्घटनाग्रस्त हो गए थे, जिसमें जो हमारा मिराज 2000 और सुखोई विमान दोनों जो आपस में टकरा गए थे। तो सुखोई के दोनों पायलट जो थे वो बच गए थे और उन्होंने अपने जो पैरासूट होता है उससे कूद करके जान बचा ली थी। और वो 90 किलोमीटर जा कर के जो विमान था वो भरतपुर में जाके गिरा था। लेकिन जो सुखोई 30 था वो उसके जो वो थे पायलट, वो मिराज के पायलट जो थे वो उनकी दुखद मृत्यु हो गई थी।
उसके बाद तो इसका हो जाएगा हमारा मध्य प्रदेश। अगला है हमारा the India way strategy for an uncertain world के लेखक। इसके लेखक हैं हमारे जो विदेश मंत्री हैं इस समय हमारे एस जयशंकर। एस जयशंकर इसके लेखक हैं। उसके बाद है 2023 हॉकी विश्व कप में जर्मनी ने किसको हराकर विश्व कप जीता? जर्मनी ने हॉकी विश्व कप में बेल्जियम को हराया। किसको हराया? बेल्जियम को। तो इसका विकल्प नंबर हो जाएगा हमारा चार। अगला है हमारा, किस वित्त वर्ष में धारा 80 सी के तहत आयकर में छूट की सीमा एक लाख से बढ़ाकर डेढ़ लाख कर दी गई थी? ये वित्त वर्ष हमारा था 2014-15। 2014-15 में जो हमारी ये आयकर की छूट, जो डेढ़ लाख की छूट होती है वो अस्सी सी के तहत उसे बढ़ा करके एक से डेढ़ किया गया था। तब जो इन्फ्लेशन इंडेक्स जो होता है वो इन्फ्लेशन इंडेक्स जो होता है वो उस समय कितना था हमारा 240, लेकिन अब 351 है। उस समय था इन्फ्लेशन इंडेक्स हमारा था 240 और अब इस समय इन्फ्लेशन इंडेक्स जो है हमारा 351 है। तो इस हिसाब से अगर आज की बात की जाए तो ये छूट दो पॉइंट वन, दो पॉइंट एक नौ लाख, दो पॉइंट एक नौ लाख रुपए होनी चाहिए, लेकिन अब भी वो डेढ़ लाख ही चल रही है। उसके बाद हमारा आता है अगला प्रश्न है हमारा बारह, तीस जनवरी सन 2023 को उत्तर प्रदेश में कितने विधान परिषदों की सीटों पर चुनाव हुआ था? ये सीटों की संख्या थी हमारी पाँच। कितने सीटों की संख्या थी? पाँच सीटों पर चुनाव हुआ था। उसके बाद हमारा अक्षयवट, अक्षयवट कहाँ स्थित है? अक्षयवट जो हमारा है वो प्रयागराज में स्थित है और ये इसको ये साढ़े चार सौ साल से एक किले में बंद था, चार सौ पचास साल से ये जो किले में बंद था, चार सौ पचास साल से किले में बंद था। तो दो हज़ार उन्नीस में, दो हज़ार उन्नीस में इसको प्रधानमंत्री मोदी जी के उससे पहल पे इसको खुलवाया था। अकबर का वहाँ एक किला बना हुआ है जिसके अंदर ये बंद था। लोगों ने कहा कि भाई दर्शन इसके करने अक्षयवट के, तो ये खुलवाया गया था। तो ये प्रयागराज में है। कहाँ पे है ये? प्रयागराज में, प्रयागराज में है ये। अगला है, केंद्र सरकार के अनुसार अप्रैल 2023 से कितने वाहन जो 15 साल से पुराने हैं चलन से बाहर हो जाएंगे? ये 9 लाख से अधिक वाहन बता रहे हैं कि चलन से बाहर हो जाएंगे अप्रैल 2023 से।
उसके बाद है bird and nature festival Uttar Pradesh के किस शहर में हो रहा है? ये हो रहा है महोबा में, उत्तर प्रदेश के महोबा में हो रहा है। Bird and nature festival Mahoba में हो रहा है, जो एक से तीन फरवरी तक हुआ है। इसका जो विश्व वेटलैंड जो होता है दो फरवरी को जो मनाया जाता है, उसी के उपलक्ष्य में इसको मनाया जा रहा है। अगला है दस फरवरी से महिला टी ट्वेंटी विश्व कप किस देश में होने जा रहा है? ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड, भारत, दक्षिण अफ्रीका। ये हमारा जो महिला टी ट्वेंटी विश्व कप है ये दक्षिण अफ्रीका में इस बार हो रहा है। कहाँ हो रहा है? दक्षिण अफ्रीका में, विकल्प नंबर चार। अगला है हमारा भारत में राष्ट्रीय पोषक अनाज वर्ष मनाया गया था। जैसा कि आपको पता है कि इस बार हम अंतर्राष्ट्रीय पोषक अनाज वर्ष, जो पोषक अनाज का मतलब वही मिलेट है, इसे 2000 जो 18 जो था उसमें भारत सरकार ने मिलेट को पोषक अनाज का नाम दिया था, मिलेट को पोषक अनाज के रूप में अधिसूचित कर दिया था। तो 2018 में ही हमारे देश ने इसको मनाया था। किसको? हमारा जो था ये 2018, 2018 में। और इस साल हम क्या मना रहे हैं? अंतर्राष्ट्रीय मिलेट दिवस या अंतर्राष्ट्रीय पोषक वर्ष। इकतीस जनवरी 2023 को पेश आर्थिक सर्वेक्षण में आगामी वित्त वर्ष 2023 में विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया गया? तेईस चौबीस में जो अगला वित्त वर्ष आ रहा है उसमें कितने प्रतिशत वर्ष इसका है? ये हमारा छः से छः दशमलव आठ, विकल्प नंबर दो, छः से छः दशमलव आठ प्रतिशत लगाने का अनुमान लगाया गया है। और जो आईएमएफ है, जो आईएमएफ है इंटरनेशनली इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जो है, उसने हमारे 2023 में हमारी दर को 6.1% रहने की संभावना जताई है। उसके बाद जो देवशिला यात्रा कहाँ से कहाँ तक हो रही है? देवशिला यात्रा इसमें कुछ शालिग्राम जो पत्थर हैं वो देवशिला वहाँ से लाए जा रहे हैं। कहाँ से? नेपाल से और अयोध्या के लिए। नेपाल से जनकपुर जो है वहाँ से यहाँ पे अयोध्या तक इनको लाया जा रहा है। तो ये हो जाएगा विकल्प नंबर तीन। अगला है lone wolf attack. Lone wolf attack का संबंध किससे है? लोन वुल्फ अटैक जो है उसका संबंध किससे है? ये जो लोन वुल्फ अटैक है ये एक तरह से आतंकी हमला होता है, जिसमें क्या होता है, जो आतंकी होता है अकेला आतंकी हमला करता है और उसमें जो आ, जो हमारे घरेलू उपयोग वाली चीज़ें हैं उनका इस्तेमाल करता है, जैसे चाकू हो गया इस तरह से। तो ये आतंकवादी घटना, आतंकी हमले की एक शैली है, लोन वुल्फ अटैक। वित्त वर्ष 2021-22 में विदेशी मुद्रा भंडार कितना था? वित्त वर्ष 2022 इक्कीस बाईस में, दो हज़ार इक्कीस बाईस में ये था हमारा छः सौ सात, छः सौ सात अरब डॉलर, छः सौ सात अरब डॉलर दो हज़ार इक्कीस बाईस में था। चार सौ अठहत्तर जो था ये दो हज़ार उन्नीस बाईस में, वो दो हज़ार उन्नीस बीस में, दो हज़ार उन्नीस बीस में था चार सौ अठहत्तर, फिर बीस इक्कीस में बढ़कर हो गया पाँच सौ सतहत्तर लाख करोड़, सॉरी पाँच सौ सतहत्तर अरब डॉलर, और दो हज़ार इक्कीस बाईस में हमारा छः सौ सात हो गया, और दो हज़ार बाईस तेईस में ये घटकर पाँच सौ तिरसठ हो गया, दो हज़ार बाईस तेईस में, दो हज़ार बाईस तेईस में ये हो गया। उसके बाद आता है वित्तीय वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में जीडीपी के अनुपात में राजकोषीय घाटा इक्कीस बाईस, जो बजट जो वित्तीय वर्ष इक्कीस बाईस था उसमें राजकोषीय घाटा जो था हमारा छः दशमलव सात परसेंट, कितना था? छः दशमलव सात परसेंट। और दो हज़ार उन्नीस बीस में था जी, दो हज़ार उन्नीस बीस में ये वाला था दो हज़ार उन सॉरी दो हज़ार उन्नीस और बीस में, ये दो हज़ार उन्नीस बीस में था चार पॉइंट सात और नौ पॉइंट दो परसेंट। ये सीधी सी बात, जब कोविड आया था तो हमारा राजकोषीय घाटा बढ़ गया था ये बीस इक्कीस में, बीस इक्कीस में, और छः पॉइंट चार जो हमारा वर्तमान है इसमें छः पॉइंट चार राजकोषीय घाटा रहने का अनुमान है। उसके बाद हाल ही में आंध्र प्रदेश की नई राजधानी होगी अमरावती, विशाखापट्टनम, मछलीपट्टनम, गुंटूर। आंध्र प्रदेश की राजधानी वर्तमान में तो अमरावती है, लेकिन इसको अब चेंज करके विशाखापट्टनम किया जा रहा है। तेईस अप्रैल 2015 को आंध्र प्रदेश की राजधानी अमरावती बनाई गई थी, अब ये विशाखापट्टनम में ट्रांसफ़र करी जा रही है। बजट 2023-24 का आकार, सिंपल सा क्वेश्चन है, इसका आकार है 45 लाख करोड़, 45 लाख करोड़ का बजट पेश किया है हमारे केंद्र सरकार ने। इसके बाद हमारा अगला आता है भारत का वित्त वर्ष 2025-26 राजकोषीय घाटा कितना करने का लक्ष्य है। 25-26 तक जो हमारे भारत जो हमारा है उसका राजकोषीय घाटा करने का लक्ष्य है, जो इस समय वर्तमान में 6.4% है, उसको कितना करने का लक्ष्य है 25-26 तक? चार साढ़े चार परसेंट, चार पॉइंट पाँच परसेंट करने का लक्ष्य है। और वर्तमान जो चौबीस दो हज़ार तेईस चौबीस जो आने वाला है, तेईस चौबीस में कितना है, इनका लक्ष्य है पाँच दशमलव नौ परसेंट राजकोषीय घाटा करने का लक्ष्य है। उसके बाद बजट 2023-24 में पूंजीगत व्यय में कितने प्रतिशत वृद्धि है। पिछले जो बजट था उसमें पूंजीगत व्यय से इस बजट में कितनी तैंतीस परसेंट वृद्धि हुई है। तैंतीस, साढ़े सात लाख करोड़ रुपए बजट था पिछले बार, जिसको अब बढ़ा करके दस लाख करोड़ रुपए कर दिया गया। और ये जीडीपी का, ये जो है जीडीपी का जो पूंजीगत व्यय है जीडीपी का 3.3 परसेंट, जीडीपी का 3.3% ये है जो हमारा पूंजीगत व्यय। उसके बाद बजट 23-24 में वार्षिक प्रीमियम वाली, कितने वार्षिक प्रीमियम वाली को कर के दायरे में शामिल कर दिया गया। ये एक तरह से झटका है कि जो 5 लाख, अगर आपकी वार्षिक प्रीमियम जो है वो 5 लाख से ऊपर हो रही है, अगर वार्षिक प्रीमियम 5 लाख से ऊपर हो रही है किसी बीमा पॉलिसी की, तो उससे जो अर्न होगी, जो भी राशियाँ आपको प्राप्त होगी वो आपके कर के दायरे में आएगी। अगला है प्रश्न संख्या अट्ठाईस, बजट 2023-24 में पूंजीगत व्यय के लिए निर्धारित राशि बता दिया था अभी पिछले प्रश्न में कहा था 10 लाख करोड़ रुपए। कितना है? 10 लाख करोड़ रुपए। अगला है हमारा बजट 2023-24 में पीएम प्रणाम योजना शुरू की जाएगी। इसका संबंध है पीएम प्रणाम योजना। आज दरअसल आप हमारा देश जो है वो प्राकृतिक खेती की ओर अग्रसर है और 1 करोड़ किसानों के लिए ये पीएम प्रणाम योजना शुरू की जाएगी, जिसका बजट, इसके बजट जो है केंद्र सरकार ने इसके बजट के लिए दस हज़ार करोड़ रुपए, दस हज़ार करोड़ रुपए लागत से एक प्रणाम योजना शुरू करी गई है। प्रणाम योजना का है पी से प्रोग्राम, फॉर आर से रेस्टोरेशन, पी से प्रोग्राम, आर से रेस्टोरेशन और पी आर ए, ए से अवेयरनेस, एन से नरिशमेंट और ए से amelioration of the mother earth, M से मदर अर्थ। तो ये होता हमारा प्रणाम योजना। तो ये किससे संबंधित हो गई हमारी? प्राकृतिक खेती से। किससे हो गई संबंधित? प्राकृतिक खेती से। अगला बजट 2023-24 मई में, सॉरी मई होगा, मई नहीं, बजट 2024 में मनरेगा के बजट में कितने परसेंट कटौती कर दी गई? मनरेगा का जो बजट है, पिछले बजट जो था वो लगभग नब्बे हज़ार करोड़ करीब था, नब्बे हज़ार करोड़ के करीब था, जो इस बार इकसठ हज़ार के आसपास रह गया, इकसठ हज़ार करोड़ के आसपास रह गया। पिछले नब्बे हज़ार का इकसठ हज़ार करोड़ रह गया। तो इसमें जो कटौती करेगी लगभग तीस परसेंट कटौती कर दी गई है। तो इसका विकल्प हो जाएगा पहला सही। उसके बाद है बजट 2023-24 में रक्षा क्षेत्र के लिए आवंटित राशि। रक्षा क्षेत्र, रक्षा क्षेत्र हमारा बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र है और इसके लिए जो आवंटित राशि है वो कितनी की गई है? 6.5 लाख करोड़, 5.5 लाख करोड़ या 5.94 करोड़ या 6.94 करोड़। इसका विकल्प हो जाएगा विकल्प नंबर तीन, 5.94 लाख करोड़, जो पिछले बजट से 13% अधिक है। कितना? 13% इसमें बढ़ोतरी की गई है। अगला है, निम्न में से किस खिलाड़ी ने क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक नहीं लगाया है? सुरेश रैना, विराट कोहली, रोहित कुमार, रोहित शर्मा, इन्होंने सबने लगाया। सूर्य कुमार यादव ने नहीं लगाया।
तो इसका विकल्प हमारा हो जाएगा सूर्य कुमार यादव। सूर्य कुमार यादव है वो टी ट्वेंटी में सबसे ज़्यादा शतक लगाने वाले रोहित शर्मा के बाद दूसरे नंबर पे इनका नाम है। इन्होंने तीन टी ट्वेंटी में शतक लगा चुके हैं। उत्तर प्रदेश की किस योजना को केंद्रीय बजट में विशेष स्थान दिया गया, उसे पूरे देश में लागू करने की बात की गई है? तो ये योजना हमारी ओडीओपी यानी एक जिला एक उत्पाद, एक जिला एक उत्पाद जो उत्तर प्रदेश की योजना है उसे केंद्रीय बजट में स्थान दिया गया और उसे पूरे देश में लागू करने की बात की गई। देश की ऐसी आर्थिक वृद्धि जिसमें उच्च आय वाले लोग कम आय वालों की तुलना में लाभ की स्थिति में होते हैं, इसको कहते हैं हम के शेप की वृद्धि, के के विकल्प नंबर दो, के शेप की वृद्धि। अगला है, अगला क्या है, केंद्रीय बजट 2023 में, केंद्रीय बजट 2023-24 में राज्यसभा में, राज्यसभा में, राज्यसभा नहीं है, राज्यसभा सॉरी ये राज्यसभा गलत हो गया, ये होगा हमारा राजस्व व्यय, राजस्व व्यय, राजस्व व्यय में कितनी वृद्धि की गई है, 1.2%। देखिए पूंजीगत व्यय में हमारी वृद्धि हुई है 33% और राजस्व व्यय में 1.2%। उसके बाद आता है 36 प्रश्न संख्या, केंद्रीय बजट 2024 में सब्सिडी पे खर्च राशि निर्धारित है। सब्सिडी पे कितनी राशि निर्धारित है खर्च करने के लिए? 4 लाख करोड़, पाँच पॉइंट चार लाख, तीन लाख, पाँच लाख या छः लाख करोड़। तो इस बार जो है 4 लाख करोड़ जो है सब्सिडी पे खर्च करेंगे। बजट में 4 लाख करोड़ की व्यवस्था की गई और पिछले बार जो ये था 5.6 लाख करोड़, कितना 1,60,000 करोड़ रुपए कैंची चला दी गई है, 1,60,000 सब्सिडी खत्म कर दी गई है। उसके बाद उत्तर प्रदेश लखनऊ शहर में ग्लोबल इन्वेस्टर, इन्वेस्टर समिट कब से कब तक होगी? ये हो रही है 10 से 12 फरवरी के बीच। पहला विकल्प सही है और इसमें बहुत ही ज़्यादा मात्रा में इन्वेस्टर भाग ले रहे हैं। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन द्वारा किस शहर में टू जी एथेनॉल संयंत्र की स्थापना करी जा रही है? गोरखपुर, लखनऊ, कानपुर, मेरठ। ये गोरखपुर में की जा रही है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन द्वारा 50 एकड़ भूमि में टू जी एथेनॉल जो, जो है उसकी संयंत्र की स्थापना करी जा रही है, जिसमें मेन रूप से सेलुलोज का इस्तेमाल किया जाए, जैसे गन्ने का बाई प्रोडक्ट और हमारे कृषि अपशिष्ट जो होंगे उनका यूज करके एथेनॉल का उत्पादन किया जाएगा। तो ये हो जाएगा हमारा गोरखपुर। अगला, केंद्रीय बजट 2023-24 में पीएम आवास योजना का बजट कितने परसेंट बढ़ाकर उनासी हज़ार पाँच सौ नब्बे करोड़ कर दिया गया? तो ये छियासठ परसेंट बढ़ा दिया गया, पिछले वर्ष से छियासठ परसेंट अधिक, छियासठ परसेंट मोर ये हो गया। तो इसका कौन सा विकल्प हो जाएगा हमारा? विकल्प नंबर 3।
अगला है, मेघालय में कितने सीटों की संख्या है? मेघालय में जो विधानसभा है उसमें कितनी सीटों की संख्या है? मेघालय में हाल ही में चुनाव होने वाले हैं और इसमें सीटों की संख्या हमारी है, मेघालय में सीटों की संख्या पचास, साठ, सत्तर, पचहत्तर, ये है साठ, साठ। मेघालय में विधानसभा सीटों की संख्या साठ। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने किस काल को अमृत काल कहा? आज से लेकर के, अब से लेकर के दो हज़ार सैंतालीस तक के पीरियड को प्रधानमंत्री मोदी जी ने अमृतकाल नाम दिया है। तो ये हो जाएगा दो हज़ार तेईस से अब से पच्चीस साल तक इसको अमृतकाल। जब हम देश के सौ साल देश की आज़ादी के सौ साल पूरे होंगे अब से लेकर के, तब के लिए अमृतकाल कहा है। और तब तक उन्होंने कहा कि भाई दो हज़ार सैंतालीस तक हम देश को विकसित देश बनाने का संकल्प ले रहे हैं। अगला, हाल ही में केंद्र सरकार ने राजपथ का नाम बदलकर कर्तव्य पथ कर दिया। कर्तव्य पथ, सिंपल सा है, कर्तव्य पथ कर दिया है। उसके बाद है, जल जीवन मिशन के लिए आगामी बजट में कितनी राशि दी गई? जल जीवन मिशन के लिए सत्तर हज़ार करोड़ रुपए, सत्तर हज़ार करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। उसके बाद उत्तर प्रदेश की विधान परिषद के कितने सदस्य स्नातक द्वारा चुने जाते हैं? एक बटा तीन, एक बटा बारह, एक बटा छः, एक बटा दो। तो इसका हो जाएगा एक बटा बारह, एक बटा बारह, एक बटा बारह जो हैं वो स्नातक द्वारा, एक बटा बारह शिक्षकों द्वारा और एक बटा तीन सदस्य विधानसभा द्वारा और एक बटा तीन सदस्य स्थानीय निकाय जो होते हैं, प्रधान होते हैं उनके द्वारा, प्रधान आदि होते हैं जो उनके द्वारा, और बाकी बचे एक बटा छः वो राष्ट्रपति उनके लिए विभिन्न क्षेत्रों से मनोनीत करता है। तो ये कुल मिलाकर के हमारे हो जाते हैं सौ सदस्य। तो जिसका हो जाएगा एक बटे बारह सदस्य जो होते हैं वो स्नातक द्वारा मनोनीत, स्नातक द्वारा चुने जाते हैं, सॉरी। उसके बाद हो गया हमारा, हाल ही में वाणी जयराम का निधन हो गया। वाणी जयराम ये किस क्षेत्र से संबंधित थी? वाणी जयराम जो थी वो एक लोक गायिका थी। क्या थी? लोक गायिका। उन्होंने उन्नीस भाषाओं में दस हज़ार से अधिक गाने गाए। तो ये गायन क्षेत्र से थी संबंधित, गायन क्षेत्र से संबंधित थी, जो चेन्नई में रहने वाली थी और चेन्नई में उनके घर में उनको मृत पाया गया। उसके बाद है एफपीओ का पूरा नाम। एफपीओ अभी अदानी समूह ने उसके शेयर मार्केट के भाव अचानक गिरने से अपना एफपीओ वापस ले लिया है। तो एफपीओ का पूरा नाम इसमें प्रश्न में पूछा गया है, तो इसका पूरा नाम होता है follow on public offer, follow on public offer. इसमें कोई भी आम आदमी इसके शेयर को खरीद सकता है।
भारत का 2025-26 तक पेट्रोल में कितने प्रतिशत एथेनॉल मिश्रण का लक्ष्य है? इसका लक्ष्य है 20 परसेंट। कितना लक्ष्य है? 20 परसेंट। पच्चीस छब्बीस तक 20 परसेंट। वर्तमान में 10.17 परसेंट एथेनॉल पेट्रोल में मिलाया जा रहा है। और दो हज़ार चौदह पंद्रह तेरह चौदह में जब सरकार बनी थी बीजेपी की पहली बार, तो उस समय एक दशमलव पाँच तीन परसेंट एथेनॉल था, मिलाया जाता था पेट्रोल में। अब दस पॉइंट दस पॉइंट एक सात परसेंट मिलाया जा रहा है इस समय वर्तमान में, और दो हज़ार पच्चीस छब्बीस तक इसे कितना करने का लक्ष्य है? बीस परसेंट। उसके बाद ऋषिकेश कर्णप्रयाग रेल परियोजना की लंबाई सौ, एक सौ पच्चीस, एक सौ पचास, एक सौ पचहत्तर किलोमीटर। इसकी लंबाई जो है 125 किलोमीटर है। जो ऋषिकेश और कर्णप्रयाग के बीच में जो रेल परियोजना, रेल लाइन बिछाई जा रही है, उसकी लंबाई 125 किलोमीटर और जिसमें से 105 किलोमीटर लगभग गाड़ी जो होगी, रेल लाइन जो होगी, वो सुरंगों से होकर गुजरेगी। किनसे? सुरंगों से, सुरंगों से गुजरेगी, जिसमें केवल सत्रह सुरंगें हैं, सत्रह लगभग सुरंगें हैं, सत्रह सुरंगों से होकर गुजरेगी, यानी बीस पर बीस किलोमीटर केवल बाहर बाहर जाएगी, बाकी 105 किलोमीटर सुरंगों से होकर गुजरेगी। तो इसका हो गया हमारा विकल्प नंबर दो। अगला हो जाएगा हमारा उनचास, उच्चतम न्यायालय वर्तमान में स्वीकृत न्यायाधीश के पदों की संख्या है तीस, बत्तीस, चौंतीस, छत्तीस। इस समय जो स्वीकृत न्यायाधीश हैं उसमें आ, क्या नाम जो है चौंतीस हैं। इस समय पदों की संख्या है चौंतीस और वर्तमान में कार्यरत हैं सत्ताईस, सत्ताईस कार्यरत हैं, प्लस पाँच को अभी स्वीकृति हो गई है, पाँच की नियुक्ति की प्रक्रिया मतलब लगभग कंप्लीट हो गई, अगले सप्ताह वो शपथ ले लेंगे तो कितने हो जाएंगे हमारे बत्तीस, फिर भी हमारे दो पद खाली रहेंगे। मुख्य न्यायाधीश तक चौंतीस पद हैं तो दो पाँच और हो जाएंगे तो बत्तीस हो जाएंगे, तो रिक्त पद हमारे दो फिर भी रहेंगे। पांच न्यायाधीशों की अगले सप्ताह शपथ ग्रहण हो जाएगी, तो इसका हो जाएगा हमारा चौंतीस। अगला प्रश्न है, केंद्र सरकार में सहकारिता मंत्रालय की स्थापना। सहकारिता मंत्रालय ये पहले नहीं था, ये अभी बनाया गया, मोदी जी ने बनाया था अपनी सरकार में, और इसकी स्थापना हुई थी 2021 वर्ष में, सॉरी 2021 जो वर्ष था उस वर्ष में सहकारिता मंत्रालय की स्थापना हुई थी। तो ये थे हमारे आज के 50 प्रश्न। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।